अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Grift. आखिर Murad ko Ruhi sy Mohabat हो ही गई, लेकिन ये मोहब्बत कब हुई, कैसे हुई, वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। रूही जो सुबह के वक्त फूलों के पास खड़ी है और एक गुलाब का फूल तोड़ लेती है, उससे बातें करने लगती है। ऐसे में Murad जो कि सुबह नहा के फ्रेश होके बाहर आया है, वो टेरेस पर खड़े होकर रूही को देख लेता है कि वो फूल तोड़कर उसी फूल से प्यार कर रही है। जब वो कमरे में आता है, चेंज करने लगता है तो वहाँ पर अपने कोट के ऊपर वही फूल देखता है तो रूही पर जाकर गुस्सा करने लगता है। ये क्या हरकत है, आइंदा से ये हरकत नहीं करनी, नहीं तो अनीशा को बता दूंगा और तुम्हें घर से बाहर निकाल दूंगा। अब तो रूही डर जाती है कि घर से बाहर तो वो जाना नहीं चाहती, क्योंकि वो यहीं पर रहकर Murad से शादी करना चाहती है। दूसरी तरफ अनीशा भी Murad से बहुत गुस्सा है, जैसे कि रूही ने उसको बताया था कि Murad अब उससे बदज़न रहने लगा है, वो बच्चा अडॉप्ट करना नहीं चाहता। ऐसे में अनीशा भी Murad से बात नहीं कर रही तो Murad उसको पकड़कर झंझोड़ने लगता है। आखिर क्या बात है, तुम्हारे करीब आता हूँ तो तुम दूर चली जाती हो, क्या कमी आ गई मेरी मोहब्बत में, क्या कमी आ गई मुझ में, मुझे बताओ तो सही। लेकिन अनीशा शदीद गुस्से में Murad को पीछे कर देती है। अब अनीशा बहुत परेशान है, अपनी परेशानी किसी से शेयर करना चाहती है, इसलिए अपनी भाभी के पास चली जाती है और वहाँ पर जाकर भाभी को बता देती है, मुझे पता चला है औलाद ना होने की वजह से Murad मुझसे बदज़न रहना शुरू हो गए हैं। नेमल एकदम से अनीशा की बात पर चौंक जाती है और फिर कहने लगी, इस बात का डर तो था ही कि एक दिन ऐसा होगा, लेकिन खैर तुम्हें किसने कहा यह सब कुछ? तब अनीशा उसे बताती है कि मुझे रूही ने बताया। इस पर तो नेमल को बहुत गुस्सा आ जाता है कि रूही ने बताया और तुमने मान लिया, वो तो मुझे शक्ल से ही एक नंबर की फ्रॉडिया और धोखेबाज लड़की लगती है, वो तो मुझे शुरू से ही पसंद नहीं, यकीनन वो झूठ ही बोल रही है, इसलिए तुम्हें Murad से सब कुछ खुद ही क्लियर करना होगा। अब अनीशा को भी एहसास हो ही गया कि उसे Murad से तो एटलीस्ट कुछ ना कुछ ज़रूर पूछना चाहिए। ऐसे में वो रूही को घर में कॉल करती है, पीटीसीएल नंबर पर कॉल करती है और पूछती है Murad घर पर आ गए क्या? लेकिन रूही ऐसे ड्रामा करती है जैसे सिग्नल नहीं आ रहे और ऐसे में उसे अनीशा की आवाज़ सुनाई ही नहीं दे रही, इसलिए रूही हेलो हेलो करते हुए फ़ोन बंद कर देती है। Murad के घर आने से पहले रूही अच्छी तरह से तैयार हो जाती है और खुद कलामी करती है कि आज तो Murad साहब के करीब जाकर दिखाऊंगी। रूही तुम्हें आज हर हद पार कर देनी है, Murad साहब के करीब होकर ही रहना है। ऐसे में Murad जब कमरे में अकेला है तो वो किसी बहाने से कमरे में चली जाती है और पाँव स्लिप होने की वजह से वो Murad के ऊपर गिर जाती है। ऐसे में वो Murad को बहुत मजबूती से थाम लेती है, उसके गले लग जाती है। जब इतनी करीब से वो रूही को देखता है तो एकदम से ठिठक कर रह जाता है। उसकी तो आंखें सिर्फ रूही पर जम जाती हैं, क्योंकि उसने इतने करीब से कभी रूही को देखा ही नहीं था कि रूही कितनी खूबसूरत है।
ऐसे में मुराद तो अपने हवासों में ही नहीं, वो तो बिल्कुल बहक चुका है, वो तो बिल्कुल अब रूही के जाल में फंस चुका है। यहाँ पर रूही ने भी उसे बहुत मजबूती से पकड़ रखा है। तभी वो बहुत नर्म लहजे से, जैसे हारा हुआ इंसान किसी से पूछता है, ऐसे ही वो रूही से पूछने लगा, ऐसे क्यों गिरने लगी थी, ठीक तो होना? रूही मुराद की आंखों में आंखें डालकर कहने लगती है, जब आप सामने आते हैं तो यही सब कुछ होने लगता है, समझ ही नहीं आती कि क्या करूं। तो मुराद उसको थोड़ा सा पीछे कर देता है, कहने लगा जाओ जाओ जाकर अपना काम करो। लेकिन मुराद इस टाइम बिल्कुल भी अपने हवासों में नहीं। ऐसे में रूही जाने लगती है, पीछे मुड़कर देखती है तो उसकी तरफ देखकर हंस पड़ती है। इतने में अनीशा भी कमरे में आ गई। अनीशा को कुछ भी पता नहीं चला। उसने देखा जबकि मुराद आ चुके हैं तो वो मुराद से बातें करने में मसरूफ़ हो जाएगी, लेकिन मुराद अब रूही के खिलाफ कोई भी बात अनीशा को बताने को तैयार नहीं होगा, क्योंकि मुराद तो बहुत करीब से रूही को देख चुका है और उसके दिलो दिमाग पर इस टाइम रूही सवार हो चुकी है। इसलिए वो खुद ही अब बहाने ढूंढेगा, बहाने बहाने से रूही को अकेले में मिलेगा। इस तरह से इनका रिश्ता अब आगे बढ़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये ड्रामा बेहद इंटरेस्टिंग हो चुका हुआ है। किस किस को ये ड्रामा अच्छा लग रहा है ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।